नमस्कार, एनबीसी हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पूर्ति अग्निहोत्री। सीमापुरी विधानसभा की जनता ने एक बार फिर से rajendra pal gautam पर विश्वास जताया है। rajendra pal gautam के विकास कार्यों का जादू इस कदर चला कि यहां की जनता ने उन्हें 56,108 वोटों से प्रचंड बहुमत की जीत हासिल कराई है।
सबसे पहले मैं समस्त देशवासियों को, दिल्ली वासियों को और विशेष रूप से सीमापुरी के लोगों को धन्यवाद करना चाहूँगा आम आदमी पार्टी को इतना भारी बहुमत देने के लिए और मुझे भी इतने भारी मतों के अंतर से जिताने के लिए। ये वाकई में चुनाव आपका अपना था। जिस तरीके से आपने वोट किया है, ऐसा लग रहा है जैसे आपने अपने बच्चों के भविष्य के लिए वोट किया हो। ऐसा लग रहा है जैसे मैं नहीं, arvind kejriwal नहीं, बल्कि आप खुद चुनाव लड़े हों। आपके इतने भारी समर्थन के लिए मैं आपका बहुत आभारी हूँ। मैं, मेरी पार्टी और हमारे सारे लोग अपने पूरे जीवन आपकी सेवा करते रहेंगे। जो भरोसा आपने हम पे कायम किया है, हम उस भरोसे पे खरे उतरने की पूरी कोशिश करेंगे। जय हिंद, बहुत धन्यवाद।
वहीं दूसरे नंबर पर एलपीजी और भारतीय जनता पार्टी गठबंधन के उम्मीदवार संतलाल चावरिया रहे और कांग्रेस के वीर सिंह की जमानत जब्त हुई। आम आदमी पार्टी से 70 विधानसभा सीटों के लिए हुए चुनाव में 62 सीटें जीतकर इतिहास दोहराया है। चुनाव में आपकी झाड़ू ऐसी चली कि कांग्रेस इस बार भी खाता नहीं खोल सकी। भाजपा दहाई के अंत तक भी नहीं पहुंच सकी, 8 सीटों पर ही सिमट गई। भारी बहुमत के साथ जीती आप लगातार तीसरी बार दिल्ली में सरकार बनाए। शपथ ग्रहण समारोह कार्यक्रम शुक्रवार को रामलीला मैदान में हो सकता है। इस बारे में अंतिम फैसला आप विधायक दल की बुधवार को होने वाली बैठक में लिया जाएगा। आपकी इस प्रचंड जीत पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आम आदमी पार्टी के arvind kejriwal को ट्वीट कर बधाई दी। उन्होंने कहा कि दिल्ली के लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए उन्हें शुभकामनाएं देता हूं। वहीं अगर बात करें आम आदमी पार्टी की ताकत के बारे में तो शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में किए गए शानदार काम, मुफ्त पानी, बिजली, महिलाओं के लिए बस यात्रा जैसी योजनाएं लोगों को भा गई। चुनावी घोषणा पत्र में भविष्य के दावों पर भी मतदाताओं ने विश्वास जताया। मुख्यमंत्री के रूप में लोकप्रिय arvind kejriwal का चेहरा बड़ा कारण बना। चुनाव प्रचार में आपका आक्रामक बयान से परहेज और सकारात्मक बातों पर जोर। किसी भी विवादित मामले से खुद को बचाकर सिर्फ अपने एजेंडे पर फोकस करना। बाकी की बड़ी खबरों के लिए बने रहें एनबीसी हिंदी के साथ।
एनबीसी के और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।